नीले सियार की कहानी एक बार की बात है जंगल में बहुत तेज हवा चल रही थी तेज हवा से बचने के लिए एक सियार पेड के नीचे खड़ा था तभी उस पर पेड की भारी शाखा आकर तडाम से गिर गई सियार के सिर में गहरी चोट लगी और वो डर कर अपनी मान्द की और भाग गया उस चोट का असर कई दिनों तक रहा और वो शिकार पर नहीं जा सका खाना न मिलने से सियार दिन प्रति दिन कमजोर होता जा रहा था एक दिन उसे बहुत तेज बूख लगी और उसे अचानक एक हिरन दिखाई दिया सियार उसका शिकार करने के लिए बहुत दूए तक हिरन के पीछे दोड़ा लेकिन वह बहुत चल्दी ठक गया और हिरन को मार नहीं पाया सियार पूरे दिन गूखा प्यासा जंगल में भटकता रहा लेकिन उसे कोई भी मरा जानवर ना मिला जिससे वह अपना पेट भर सकता जंगल से निराश होकर सियार ने गाउं की और जाने की ठानी सियार को उमेद थी कि गाउं में उसे कोई बकरी या छोटी सी मुर्गी मिल जाएगी जिसे खाकर वह अपनी राद काट लेगा गाउं में सियार अपना शिकार ढूंड रहा था लेकिन तभी उसकी नजर कुटों के जुंड पर पड़ी जो उसकी और आ रहे थे सियार को कुछ समझ में नहीं आया और वो धोबियों की बस्ती की और दोड़ने लगा कुटे लगा तार भोंक रहे थे और सियार का पीछा कर रहे थे सियार को जब कुछ समझ नहीं आया तो वो धोबी के उस ड्रम में जाकर छिप गया जिसमें नील गुला हुआ था सियार को न पाकर खिक्तों का जुंड वहां से चला गया बेचारा सियार पूरी रात उस नील के ड्रम में चिपा रहा सुबह सवेरे जब वह ड्रम से बहार आया तो उसने देखा कि उसका पूरा शरीर नीला हो गया है सियार तो बड़ा ही चालाक था अपना रंग देखकर उसके दिमाग में एक तर्खीब आई और वह वापस जंगल में आ गया जंगल में पहुँचकर उसने ऐलान किया कि वह भगवान का संदेश देना चाहता है इसलिए सारे जानवर एक जगा पे इकठा हो जाएं सारे जानवर सियार की बात सुनने के लिए एक बड़े से पेड के नीचे इकठा हो गए सियार ने जानवरों की सभा में कहा क्या किसी ने कभी नीले रंग का कोई जानवर देखा है मुझे ये अनोखा रंग भगवान ने दिया है और कहा है कि तुम जंगल पर राज करो भगवान ने मुझ से कहा है कि जंगल के जानवरों का मार्ग दर्शन करने की जिम्मेदारी अब से तुम्हारी है सभी जानवर सियार की बात मान गए सब जानवर एक ही स्वर में बोले कहिए महराज क्या आदेश है सियार ने कहा सारे सियार जंगल से चले जाएं क्योंकि भगवान ने कहा है कि सियारों की वज़े से इस जंगल पर बहुत बड़ी अपदाने वाली है नीले सियार की बात को भगवान का आदेश मान कर सारे जानवर जंगल के सियारों को जंगल से बाहर ख़देडाएं इसा नीले सियार ने इसलिए किया क्योंकि अगर सियार जंगल में रहते तो उसकी पोल खुल सकती थी अब नीला सियार जंगल का राजा बना बैठा था मोर उसे पंखा जालते और बंदर उसके पैर दबाते सियार का मन किसी जानवर को खाने का करता तो वह उसकी बली मांग लेता अब सियार कहीं नहीं जाता था हमेश अपनी शाही मांद में बैठा रहता था और सारे जानवर उसकी सेवा में लगे रहते थे एक दिन चान दिनी रात में सियार को बड़ी ही प्यास लगी वहमांद से बाहर आया तो उसे सियारों की आवाज सुनाई दी जो दूर कहीं बोल रहे थे रात को सियार हु भु की आवाज करते हैं क्योंकि ये उनकी आदत होती है नीले सियार भी अपने आपको रोक न सका उसने भी जोर-जोर से बोलना शुरू कर दिया शोर सुनकर आस-पास की सभी जानवर जाग गए उन्होंने नीले सियार को हू-हू की आवाज निकालते हुए देखा तब उन्हें पता चला कि ये तो एक सियार है और इसने हमें बेवकूफ बनाया है अब नीले सियार की पोल खुल चुकी थी ये पता चलते ही सारे जानवर उस पर तूट पड़े और खिसीता और उनकुमार डाला सीख, हमें कभी जूट नहीं बोलना चाहिए एक न एक दिन पोल खुल ही जाती है किसी को भी ज्यादा दिनों तक बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता है